Subscribe the MKJain Classes and press the bell icon for latest updates.
Conformational isomerism part 2 पर हम लोग चल रहे हैं। एक प्राइमरी वीडियो देखा था हमने, पार्ट 1 में हमने डेफिनेशंस और इसके प्रेजेंटेशन को देखा था, पार्ट 3 में हम एनालिसिस को देखते हैं। तो बात वही है कि free rotation around carbon carbon single bond alkane, उससे इनफाइनाइट नंबर ऑफ रोटोमर्स या कॉन्फॉर्मर्स बनते हैं और उनको हम कॉन्फॉर्मेशनल आइसोमर्स कहते हैं। पहले मैं बताया था आपसे एक इक्लिप्स्ड फॉर्म होता है, एक स्क्यू और एक स्टेगर्ड फॉर्म होता है। अब हम एनालिसिस करेंगे कॉन्फॉर्मेशन ऑफ इथेन और कॉन्फॉर्मेशन एनालिसिस ऑफ इथेन। तो this is Newman projection formula because this is the best way to represent the conformational isomerism. Fischer projection formula एक होता है, उसको हम काम में नहीं लेते हैं। शो हॉर्स में पॉसिबल था बट थोड़ा डिफिकल्ट था to observe actually, but Newman projection formula is quite easy, इसलिए हम इसी के ऊपर फोकस करते हैं। This is the front carbon atom CH3 CH3, this is back carbon atom. H के बैक साइड में H है, डाईहाइड्रल एंगल is 0। तो ये जो फॉर्मेट हो गया इसको हम इक्लिप्स फॉर्म कहते हैं। लेकिन अगर मैं इसको 60 डिग्री पर रोटेट कर दूं तो फिर they are far away from each other, dihedral angle is 60 degree, और इस फॉर्म को मैं स्टेगर्ड फॉर्म कहता हूं। और इक्लिप्स और स्टेगर्ड 0 डिग्री एंड 60 डिग्री के बीच जितना भी रोटेट करेगा that is called skew form. तो अगर कभी क्वेश्चन आता है तो 0 डिग्री पे इक्लिप्स है, 60 degree staggered, 120 eclipsed, 180 degree staggered, 240 eclipsed, 300 degree staggered and 360 degree eclipsed. Alternate चलना है। Now conformation analysis of propane, फर्क ये है कि in ethane CH3 CH3, in propane CH3 CH2 and CH3। So conformational analysis of propane को भी आप ध्यान से देखिए। Again this is my front carbon atom, this is back carbon atom. तो ये आपका फ्रंट है CH3 और बैक में CS2 और एक CH3 है। 0 degree, this is eclipsed form. 60 degree पर इसको हमने रोटेट किया, they can be change into each other. तो डाईहाइड्रल एंगल यहां पर आपका 60 डिग्री हो गया, far away from each other, और इस फॉर्म को हम बोलेंगे स्टेगर्ड फॉर्म। यहां पर भी ऑल्टरनेट 0 पर इक्लिप्स, 60 डिग्री पर स्टेगर्ड, 120 पर इक्लिप्स, एक दूसरे में चेंज हो सकते हैं because energy gap और energy barrier between them minimum, और इनके बीच के फॉर्म को हम स्क्यू फॉर्म बोलेंगे। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर conformational analysis of butane. Important बोलने का मतलब मेरा ये नहीं कि बहुत डिफिकल्ट है, थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा।
इसमें मैंने 1 and 2 number या मैं कोई भी इसको मैं मान लेता हूं, 1 and 2 carbon में मान लेता हूं। This is the front carbon CS2 और उस पर एक CS3 है। This the back carbon CS2 और उस पर एक CS3 है। तो 0 डिग्री पर CS3 just behind CS3, dihedral angle is 0 degree, इसको मैं बोलता हूं फुली इक्लिप्स्ड, क्योंकि CS3 के ठीक पीछे CS3 है। लेकिन अगर मैं इसको 60 डिग्री पर रोटेट करता हूं, if I rotate this on 60 degree, जब मैं इसको 60 डिग्री पर रोटेट करता हूं तो डाईहाइड्रल एंगल यहां पर 60 डिग्री हो गया बिटवीन CS3 CS3, but इससे भी ज्यादा हो सकता है, इसलिए मैं स्टेगर्ड तो फॉर्म है, but this is not fully staggered form, this is incomplete staggered form. फिर वापस 120 पर इक्लिप्स हो गया, but this is not fully eclipse क्योंकि CS3 के ठीक पीछे CS3 नहीं है। फिर 180 पर आप आइए, इस बार डाईहाइड्रल एंगल जितने भी स्ट्रक्चर्स बने उसमें सबसे मैक्सिमम होगा, तो ये कॉन्फॉर्मर सबसे ज्यादा स्टेबल ब्यूटेन का कॉन्फॉर्मर है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी सबसे कम होगी, रिपल्सन सबसे कम होगा और इसको हम एंटी फॉर्म बोलेंगे या फुली स्टेगर्ड बोलेंगे। फिर आगे देखिए, ये इनकम्प्लीट इक्लिप्स हो गया, ये इनकम्प्लीट स्टेगर्ड हो गया, एंड फाइनली ये पूरा रोटेशन 360 डिग्री पर हो गया, इसको हम बोलेंगे फुली स्टेगर्ड, फुली इक्लिप्स्ड फॉर्म, क्योंकि एक के पीछे एक है, तो ये फुली इक्लिप्स्ड फॉर्म हो गया 360 डिग्री पर। हाईली इसके अंदर जो रिपल्सन है वो मैक्सिमम होगा, पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी और स्टेबिलिटी इसकी बिल्कुल मिनिमम होगी, राइट। तो ये सारा conformational analysis of ethane, propane और ब्यूटेन हुआ। आगे भी बना सकते हैं पर ज्यादा आवश्यकता है नहीं है। एक चीज का और ध्यान रखिए, इक्लिप्स और स्टेगर्ड फॉर्म एक दूसरे में चेंज हो सकते हैं, बट जैसे जैसे हम हायर मेंबर्स की तरफ जाएंगे उनमें एनर्जी गैप बढ़ता जाएगा। जैसे आप आगे की तरफ बढ़ेंगे जैसे जैसे, तो इथेन में स्टेगर्ड और इक्लिप्स को सेपरेट करना बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन it would be easy in case of propane. Butane में और आसान होगा, पेंटेन में और आसान होगा। मतलब हम एक फॉर्मूला बना सकते हैं कि molecular mass increases, वो जो आपका एनर्जी बैरियर या एनर्जी गैप है स्टेगर्ड और इक्लिप्स फॉर्म के बीच में, वो भी लगातार बढ़ता जाएगा। क्लियर? तो अगर कभी आपको कंपेयर करना हो तो एनर्जी बैरियर का मतलब होता है कि इक्लिप्स को स्टेगर्ड में या स्टेगर्ड को इक्लिप्स में चेंज करने के लिए जो एनर्जी बैरियर को क्रॉस करना पड़ता है, that is called energy gap और एनर्जी बैरियर। तो इथेन में सबसे कम है, प्रोपेन में ज़्यादा है, ब्यूटेन में और भी ज़्यादा है, पेंटेन में और भी ज़्यादा है, राइट। तो ये कॉन्फॉर्मेशनल एनालिसिस हुआ वीडियो नंबर 2 में। अब हम जब कॉन्फॉर्मेशन नंबर 3 को देखेंगे तो हम वहाँ पर साइक्लो एल्केन के लेंगे, जो उसमें भी कॉन्फॉर्मेशनल आइसोमेरिज्म होता है। एंड फाइनली हम क्वेश्चंस को देखेंगे। तो जब भी कभी कॉन्फॉर्मेशनल आइसोमेरिज्म को पढ़ना है तो हमारे प्राइमरी वीडियो को देखिए पहले, हर एक में ऐसा ही सीक्वेंस है, फिर video number 1, video number 2, video number 3, आपको पूरे छोटे छोटे वीडियो एक सीक्वेंस में देखेंगे तो I think आपके दिमाग में ये सारी चीज़ें फिट हो जाएगी और जब भी कभी Exam में क्वेश्चन आएगा तो आप एनालिसिस करके उसका जवाब दे पाएंगे। एक बात मेरी यकीन मानिए, साइंस के अंदर चीज़ों को रटना नहीं है, साइंस के अंदर कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। और यकीन मानिए हमारा दिमाग जो है वो पिक्चर को देखता है ज़्यादा, अल्फ़ाबेट में हमारा दिमाग कम सोचता है। तो जितनी बार आप इस वीडियो को देखेंगे आपके दिमाग के अंदर कंसंट्रेशन बढ़ेगा और इस वीडियो लेक्चर से आप अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। आप देख के फिर क्वेश्चन सॉल्व करके आप देखेंगे तो आपको फर्क नजर आएगा। Thank you so much.